सो हेलो भिया नमस्ते जी तो स्वागत करते हैं फिर से एक न्यू ब्लोग वीडियो में तो भिया हम फिर से आए हैं पार्टली पुत्रा बंश टर्मिनल का वीडियो बनाने तो जैसा कि हम आपको पिछले वीडियो में बताया थें कि पांच दिन बाद हम फिर से आएंगे पा उपड़ आये थे और हम आपको यह बताये थे कि अगले वीडियो में हम आपको पूल पे दिखाएंगे कि कैसा सीन है और पूल से कैसे जाने का रास्ता है नीचे जैसे कि नीचे से रास्ता था उपड़ आने का ठीक ऐसा ही उपड़ से आप नीचे जाएगा लेकिन हम आपको दिखा दे कि नीचे से तो ऊपर आने का कुछ आप देख लिए थे कि भीव कैसा था लेकिन ऊपर से नीचे जाने का कैसा भीव है देख लिजे हम आपको बता देते हैं फिर से इस वीडियो में यह आपका नीचे हुआ पार्किंग साइड जो बस का पार्किंग साइड है वो ह पूल है ना उस जगह पे हम है और यह आपका रोड पे जाता है बाइपास पे आप जाएएगा इस से और वहां से हम अभी इंट्री लिये हैं इस पूल पर आए मतलब फस्ट टर्निंग पर आए हैं और इस फस्ट टर्निंग के बाद आपको दो डाइवर्जन दिख रहा है मत साइड से मतलब नीचे से हम ऊपर आए थे लेकिन इस वीडियो में हम नीचे नहीं जाएंगे क्योंकि आपको तो पता ही है कि इस सामने से आप जाएएगा नीचे और इधर से भी साइद पूल से रास्ता है जाने का तो हम इधर अभी नहीं जाएंगे क्योंकि एक बार प्यूंभार भी नहीं गये हैं तो चलते हैं और क्या कुछ देखने को है इस वीडियो में देखेंगे तो चलिए हम लोग देख लेते हैं हाँ जी तो चलिए अब हम चलते हैं इस साइड मतलब कि पच्छिम के साइड जो है रास्ता उस साइड चलेंगे ये तो आपका दच्छिन का साइड था ठीक है तो हम इस साइड पच्छिम बाला रास्ता में चर रहे हैं और आपको दिखाते हैं कि कैसा सीन है देखिए सबसे कि पहले बाद तो आपको बता देन कि पत्सीम बेस्ट काम चरी रहा हुआ उस साइट किसे हैं फबार घुम लियें लेकिन इस साइट हम भी नहीं हैत साइड भी है कि जब हम आते थे तो इधर ट्रक बगेरा ये सब लगा रहता था तो हम नहीं आते थे समान उतरते रहता था जैसे की लोहा सिमेंट बालु ये सब नहीं आते थे लेकिन आज हम इधर काइनिली आ गैं क्योंकि हम सब जागा कि आपको सिन दिखा दिए है तो और खुद हम नहीं देखे हैं तो देखना भी बनता है तो चलिए आपको दिखा दे लेकिन उससे पहले नीचे का कुछ नजारा दिखाएं कि आखिर नीचे है क्या तो देख लिजे ये नीचे आपका गली जैसा है ये आपका एक बिल्डिंग हुआ ये आपका सेकंड है ।। आप देखले जैसे पूल के साइड में मतलब की शुल के नीचे आप देखिएगा तो बस लगा है मतलब पार्किनग साइड है और ये पूल के नीचे-नीचे तो फीलर होता है और पीलर के नीचे साइंकिल बगेरा यह सब जो लेवर काम कर रहे हैं वो लगा कर रखते हैं और कुछ ने यह पूल के नीचे बस ऐसा ही और वह जो मिन आप देख रहे हैं फ्रंट में पूल देख रहे हैं उसके नीचे टीकट अभी बुकिंग होता है ठीक है तो चलिए यह देख लिज लगा तो आएंगे अभी तो मेरा यहां आना जाना लगेगा नहीं होता है कुछ लगता है कि इंप्रूब हो रहा है तो हम आजाते हैं यहां पर ठीक है और एक चीज और देख लिए उसके बाद भी एक तर्णिंग मिल गया है अब हमको वह रास्ता दिखी नहीं है देख लिए दम गोल मटोल आपको दिखाई देगा यह रास्ता आपको तो रास्ता दिखेगा भी नहीं जहां से हम आये हैं यहां पर ठीक है और यहां पर अंदर जाने का रास्ता है जैसे कि यहां पर मॉल यह सब जो बनेगा वह अंदर जाने का यहां पर रास्ता है आपको स कहां लेकिन तह醫生 है एक ताहिए कन्सित यहां कभर लिगने और आगे चलते हें देखा थहां कि हमक्तर होगा और कुछ नहीं ठीक है तो चलिए दिखा देते हैं आपको और वह आपको देखिए फ्लाई ओवर दिख रहा होगा यह वह बिल्डिंग के अंदर जाने वाला रास्ता है तो वहां पे हम पिछले वीडियो में गये थे मतलब कि वहां पर पानी लगा हुआ था इसलिए हम नहीं दोटे गये थे हम दूसरे रास्ता से पूल पे आया थे मतलब कि फास्ट फिलोड काने का वतलब कि पूल पर इस पूल पे आ गहे इसका मतलब कि आप सेकंड फ्लोड पी आ चलिए लेकिन उस से पहले आपको कुछ पीछे का सीन दिखा दें कि अभी हम अबुथ प्ला कुछ बन रहा है तो जब बनेगा तब हम जाएंगे क्योंकि अभी कुछ बोड भी नहीं लगाया गया है और नहीं लोग है यहाँ पे कि जिन से हम पूद सकें कि आखिर यह क्या बन रहा है ठीक है तो यह पीछे का आपका पार्किंग साइड हुआ अब देख लिजे लगवक पूडा भास मतलब रोट पर तो बस ऊंस लाएं है तो सब बस आधर होगा ना रख लीजे लगवकुजा बस आपको नजर आ रहा होगा थे ठीक है नहीं तो यह आपका साइड जाता है दछ्षिन के साइड ठीक है ये उत्तर साइड है मतलब कि यहां सब्सक्राइब और यह सामने हो जाएगा ठीके और यह दच्छिन साइड होगा तो अभी दच्छिन साइड जा रहे हैं कि यह रास्ता है इसके अलावा कुछ रास्ता नहीं है और यह पीछे बिल्डिंग का सीन हुआ आपका और यह जो आप देख रहा है यह पूल वह दोनों और जाते हैं जगा Battle. टीकट करता हैं वहां पे आप निकल जाएगा जैसे हम पिछले वीडियो में जहां से इंट्री कीए थे वहां से आप निकल लीएगा ठीक है तो मतलब कि आप पीछे से भी अंदर जा सकते हैं इस विल्डिंग में और फ्रंट साइड से भी आप बिल्डिंग के अंदर आ सकते हैं ठीक है तो इसे सिफा बेड़ा लगा दिया गया है कि नहीं जा पाएंगे और और अंदर हमको आदमी बगरा दिख रहे हैं ठीक है तो अब चलिए हम यहां से टर्ण लेते हैं और आपको पीछे का भी सेट दिखा दें और यह तो दिखाना आपको हम भूली है यह देखिए इलेक्ट्रिक बगरा यह सब मतलब की जनरेटर होगा ठीक है और वहां पे आप देख लिजी सिर्फ पानी है जैसे की तलाब में पानी होता है उस परकार से पानी भरा हुआ है सामने भी और इधर भी ठीक है अब इधर क्या काम होगा वो तो काम होने के बाद ही पता चलेगा फिलाल तो कोई आइडिया नहीं है ठीक है तो चलिए अब चलते हैं इस बैठीक है मतला वह स्ट्रींग पर छले जाएगा प्रेंट प्रेंट से फिर हम लोग तर्न कड़ेंगे तो पूल से नीचे चले जाएंगे ठीक है तो देख लिजे पहले उससे पहले आपको पीछे का कुछ स्थिन दिखा दे के पार्किंग साइड पार्किंग साइड है और यह आपको ड केमरा से दिखाना होगा यह जो आप रोड देख रहें हैं यह रूड आपको ले जाएगा गेट नंबर टू के पास आप समान भगाई रहे हैं यह बंस पे लोड है और सब अच्छा का साथ चले डाया है, ठीक है? हाँ जी तो अब चलिए हम लोग इस रास्ता से जा रहे हैं फ्रंट साइड में और यहाँ पे भी ठीक वैसा ही है, जैसा कि हम लोग फ्रंट साइड में देखे थें second floor पे जाने का रास्ता जहां पे mall बगेरा यह सब ticket booking होगा वहां पे जाने का जैसा रास्ता था ठीक वैसा ही यहां पे भी बनाया जया है यह पूल पे आगा के रास्ता है बस वही हमको दिखाई दे रहा है उसके लावा बिल्डिंग के अंदर जाने का रास्ता कोई भी नहीं है ठीक है तो अब हम आ गए हैं लास्ट इंड पे ठीक है मतलब कि बस वहां पे हम लोगों को जाना है तो हम दो चले जाएंगे फ्रंट एठीक है और यह आपका हुआ नीचे का खुर्तिन तो आपको याद ही होगा पिछला वीडियो अगर आप देखें होंगे तो हम यहां से इस बिल्डिंग के अंदर आये थें और वहां से हम लोग वहां से हम लोग उपड़ा आये थे आगे जाकर के आपको दिखाएंगे त इस तरह से काम हो रहा है param बहुत खतरनाख काम हो रहा देख लीजिए मतलब रशी में लड़के हुए हैं ए słu लोग और उपड साथ कोई बैठ नहीं देिए हैं क्योंकि राष्टा यह बंद होगा और बहुत ही खतरनाक हुए ठीक है और इस बिल्डिंग के अंदर तो लाइट बगरा भी जर रहा है आपको नहीं दीख रहा होगा क्योंकि मुवाइल है न हम सामने से देख रहे हैं बहुत ही संदार होटल जैसा रूम है ठीक है बहुत महंगा होटल ही होगा तो कोई बात नहीं अभी तो हम जा नहीं सकते है और आपको कार जाता हुआ दिख रहा होगा आपको दीखास रहेगा कैसे जाय देखिए वहाँ पे आपको दिखेगा वहाँ पे देखिएगा वहाँ पे आपको जरूर दिखेगा वो कार अभी आया नहीं है देख लिजे आपको लाइट दिखाई दे रहा होगा कार का वो देखिए वो कार ground floor पे चला गया ठीक है वो कार है जो ground floor पे चला गया और इस ground floor मे अगरा से आते हैं तो आपको बंस अस्टेंड में इंट्री करने की कोई भी जरूरत नहीं है आप बाइपास से ही पूल पे चहर जाए और पूल से डारेक्ट नीचे चले जाए ग्राउंड फ्लोर में ठीक है यह आपका बंस का पार्किंग साइड हुआ ठीक है यह गेट नमबर टू हुआ सामने बाइपास पर जहां पर लाइट जार रहा है वो सामने बाइपास है तो यह आपका गेट नमबर टू हुआ और यह आपका टर्निंग हुआ जो कि वहाँ पर हम लोग चले जाएंगे बाहर में ठीक है तो चलिए अब हम लोग चलते है छो चलते हैं बाहर और तोड़ास आपको दिखा दें कि ये जो आप रासता देख रहे हैं ना यही रास्टा यही रास्ता आपका है अंदर जाने का मतलब से अप Primary और वाधर सकते मतलत हैं स्थेंड के निकल सकते हैं तो चलेए अब हम लोग सामने जाएंगे तो हम लोग डारेक्ट वहाँ पे चले जाएंगे जहां से टर्निंग है पूल का बाहर निकलने का ठीक है तो चली अब चलते हैं हाँ जी तो आपको बता दें कि ये वही जगा है जहाँ पे हम आपको हर वीडियो में बोलते थें कि आप यहाँ पे आकर के टिकट कटाईएगा ठीक है लेकिन अंदर क्या है आज तक हम नहीं गये हैं लेकिन हम अगले वीडियो में कोसिस करेंगे कि अंदर जाएं और आपको बता दें कि यहाँ पे लगवक काम फाइनल हो गया है मतलब इस साइड में आपका लगवक काम है जो फाइनल है ठीक है देख लिजे अंदर बहुत आपको पीछे भी दिखाएद है कि एक होटल जैसा रूम दिख रहा था हमों ठीक हे मतलब इससाद लगवाक काम है आपको देखने भी ठीक ठाक लग रहा होगा लग जेंदें और यहाँ पे आपetes अपको भूच्चा सब क और यहां भी आपको वही स्री देखने से वीडियो वह जो आपको दिखाई दरा है पारकिंग पीला से लिखा हुआ पारकिंग वाओ गार्ड दिखाई दरें वही रास्ता है ठीक है तो अब चलते हैं हाँ जी तो चलिए अब हम लोग चलते हैं घर क्योंकि थोड़ा अंधिरा भी हो गया है और हम लोग पूरा पूल का सुटिंग कर लिए हैं तो अगले बार हम लोग यह सेकंड फ्लोर पे जो अभी हम आपको बताए कि वह काम फाइनल हो गया है वहां पर जाने का प्रियास करे करेंगे तो चलिए अब चलते हैं बाहर है अब करेंगे तो चलिए अब चलते हैं बाहर है